Hello friends, Vicky Wadhwa red dice cricket से हमेशा की तरह आपका thanks, आपकी सपोर्ट का thanks. आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, हम वीडियो लेके आते रहेंगे। हर वो इंफॉर्मेशन जो आप जानना चाहते हैं as regard to cricket equipment manufacturing, जो भी आपके दिमाग में क्वेरी है, cricket इक्विपमेंट बनता कैसे है, इसका रख रखाव कैसे है, मेनली cricket bat के बारे में हर वो इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाना यही हमारा मोटिव है और आपकी मोटिवेशन से हम आगे से आगे वीडियो लेके आते रहेंगे। आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज्यादा आपके कंसर्न के ऊपर बना है। बहुत सी क्वेरीज आपकी, बहुत माइन्यूटली आप चीजें जानना चाहते हैं और हमारी भी कोशिश है आज के वीडियो में कि आपके जो cricket bats हैं उनके टूटने के क्या कारण हो सकते हैं और उसका हम कैसे बचाव कर सकते हैं इस वीडियो में। देखिए, सबसे पहले जो एक सबसे ज्यादा मेन आपकी क्वेरी रहती है जी कि मैंने नया बैट लिया था, थोड़ा सा खेला, बैट बीच में से टूट गया जी, दो हिस्से हो गया। दो हिस्से होने के कई कारण हो सकते हैं। मैं ट्राई करता हूं कि उससे कैसे बचा जा सके, आपको क्या करना है। देखिए, जब भी हम नया बैट लेते हैं तो बहुत सी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। आपकी क्वेरी रहती है कि यार बैट अभी थोड़ी देर पहले लिया था, बैट सेंटर में से टूट गया, दो हिस्से हो गए, उसका कारण, उसके कई कारण हो सकते हैं। सबसे जो उसका मेन कारण होता है वो आपकी लापरवाही होता है। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि जब भी आप बैट कहीं से बाय करते हैं तो आजकल बड़ा ट्रेंड है कस्टमर को सर्विस देने के लिए सबने नॉकिंग मशीन लगा रखी है, नॉकिंग ऑयलिंग टेपिंग फ्री करके वो बैट अपना बेचते हैं। एक अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू है बैट सेल करने का, बट क्या वो बैट मैच फिट है? नहीं, नहीं, इसलिए क्योंकि नॉकिंग के डिटेल्ड वीडियो 3-4 इकट्ठे पड़े हुए हैं चैनल में, आप देख सकते हो। नॉकिंग में दो प्रोसेस होते हैं, एक होता है सरफेस की टोनिंग जो आप मशीन से कर सकते हैं, जो आप मैलेट से कर सकते हैं, जो आप ग्राउंड में हल्के फुल्के स्ट्रोक्स लगा के खेल सकते हैं, कर सकते हैं, जो कि हाईली रिकमेंड है। बट बीच में से बैट टूटने की प्रॉब्लम ज्यादातर उन बैटों में आती है जिसमें आपको मशीनी नॉकिंग करके ये कह दिया जाता है कि भाई जाके मैच में खेलो। मैच में नहीं खेला जा सकता। नॉकिंग के दो पार्ट है, सरफेस की टोनिंग और फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ हैंडल। सरफेस तो आपने टोन कर दिया, हैंडल आपका हार्ड है क्योंकि हैंडल को बनाने में, हैंडल में ये तीन रबड़े डालने में ग्लू डला हुआ है, इसमें 150 ग्राम फेविकोल लग जाती है एक हैंडल को बांधने में।
सरफेस तो आपने टोन कर लिया, हैंडल जब हार्ड रह जाता है, आपको एडवाइज किया गया होता है कि आप मैच में खेलो, आप जाके उसको नॉर्मल बैट की तरह यूज करना शुरू कर देते हो, हैंडल हार्ड रहता है, आप हार्ड हिटिंग शुरू कर देते हो या नहीं भी करते। जब हार्ड हैंडल के ऊपर बैट पे बॉल लगता है तो ये हैंडल फ्लेक्सिबल नहीं होता, तो वो बॉल का सारा इंपैक्ट इस लकड़ी को झेलना पड़ता है, जिससे बैट दो हिस्से हो जाता है। तो दो हिस्सों को जनरली बचाने के लिए आपने बैट की नॉकिंग तो करनी करनी है, बैट की फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ हैंडल का भी ध्यान रखना है। वो कैसे आएगी? वो सिर्फ ग्राउंडेड नॉकिंग से ही आएगी। आपको मैच में ले जाने से पहले बैट के साथ 200-400 बॉलें खेलनी पड़ेंगी, हल्के हल्के ड्राइव्स, सो that कि हैंडल फ्लेक्सिबल हो जाए। ये सबसे बड़ा कारण है कि बैट बीच में से दो हिस्से हो जाता है। दूसरा कारण इसका, दूसरा कारण होता है जब आप बैट कस्टमाइज कराते हो, आप सिर्फ ये कहते हो कि जी मुझे यहाँ पे मीट चाहिए, मुझे ये हिस्सा भी नहीं चाहिए, मुझे ये हिस्सा भी नहीं चाहिए। कोई भी मेकर जो अपने नाम से काम करता है वो टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के साथ कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। वो एक अच्छा खासा मीट रखता है यहाँ पे, सो that कि बैट यहाँ से टूटे ना। जब आप अपनी रिक्वायरमेंट बताते हो कि जी मुझे यहाँ पे वेट नहीं चाहिए, छील दो छील दो छील दो, मेकर क्या करेगा? यहाँ पे जान होना बहुत जरूरी है, यहाँ पे एक अच्छा खासा मीट होना बहुत जरूरी है, तभी बैट चलता है, नहीं तो बैट दो हिस्से हो जाएगा। तीसरा कारण, कई कारण हो सकते हैं। नेचुरल प्रोडक्ट है, ऑल्दो बड़े ध्यान से हमने बैट बनाया होता है। बहुत कम ऐसी लकड़ी होती है जिसको हम बैट में कन्वर्ट नहीं कर सकते, मतलब उसमें जान नहीं होती, हम उसको कई और जगह पे यूज कर लेते हैं। टेनिस बैट बना लेते हैं, बॉक्स cricket bat बना लेते हैं, विंड बॉल से खेलने वाले बैट बना लेते हैं। सो इंटेंशनली कोई भी मेकर ऐसी लकड़ी जो दो फाड़ होने वाली है वो नहीं लगाता, फिर भी बैट टूटते हैं। नेचुरल प्रोडक्ट है, हेल्पलेस है हम नेचर के आगे। दूसरी प्रॉब्लम, मैं आज के वीडियो में सिर्फ ब्रेक के जो बता रहा हूं, मैं वियर एंड टीयर के बारे में बात नहीं कर रहा कि बैट टूटते क्यों हैं। वियर एंड टीयर के पहले बिट्स एंड पीसेस में बहुत बार बता चुका हूं, डिटेल्ड वीडियो कहोगे वो भी हो जाएगा कि वियर टीयर को कैसे मैनेज किया जाए। बट दूसरा जो सबसे कॉमनली बैट टूटता है, जी मेरा बैट यहां से टूट गया, हैंडल के साथ साथ क्रैक आ गया, पीछे से आ गया, आगे से क्रैक आ गया, उसका जो कारण होता है वो होता है बैट के हैंडल की फ्लेक्सिबिलिटी। देखिए, जब बैट बनता है तो ये जो दो हिस्से होते हैं बैट के, एक केन होता है, एक वुड होती है। ये वुड का फ्लैप यहाँ तक चढ़ा होता है सो that कि हैंडल को ज्यादा कुशन रहे, हैंडल अच्छे से फिक्स रहे। पर यहाँ पे आके लकड़ी बहुत पतली परत रह जाती है और लकड़ी का नेचर है, लकड़ी की प्रॉपर्टी है कि लकड़ी अपने एंड्स से फटती है, अपने एंड्स से क्रैक होना शुरू करती है। जैसे जैसे आप बैट यूज करते हैं तो ये लकड़ी हल्की हल्की क्रैक होनी शुरू हो जाती है और बाय the time ये आगे बढ़ना शुरू हो जाता है। ये तो है नेचुरल प्रोसेस बैट का, बट कुछ नए बैटों में भी ये चीज देखी गई है। मैनी ए टाइम क्या होता है कि लकड़ी को, बैट को हल्का रखने के चक्कर में हम बैट का ये वाला जो पोर्शन है ना, जरूरत से ज्यादा पतला कर देते हैं। ये जो एरिया है ना, ये जरूर, तो कोशिश करें कि जब भी आप बैट बाय करें ये हिस्सा थोड़ा सा ठीक ठाक मोटा हो सो that कि ये वाली प्रॉब्लम ना आ सके। टाइम के साथ आती है, आएगी भी, क्योंकि नेचुरल लाइफ साइकिल है बैट का, ये आएगी ही आएगी। टाइम के साथ आए कोई प्रॉब्लम नहीं है। नए बैटों में नहीं आनी चाहिए, उसको आप कैसे रोक सकते हैं? मैं पहले भी बता चुका हूं, आप टाइमली बैट को चेक करते रहिए, क्योंकि ये ओवरनाइट नहीं आती कि आपने खेलना शुरू किया और उसी दिन क्रैक हो गया, नहीं, वो धीरे धीरे आती है। आप चेक रखें कि अगर यहाँ पे क्रैक आ रहा है तो आप उसको टाइमली ग्लू से फिल करके बांध दें और ये प्रोसेस को रिपीट करते रहें। ये एक बार आने से उसके बाद दोबारा नहीं आएगा ऐसा नहीं होता, ये आती रहेगी। तो ये एक मेन कॉमन प्रॉब्लम थी बैट की। दूसरी जो मैंने आपको बताया, जो यहां से क्रैक होने का रीजन और उसकी रेमेडी। तीसरी जो प्रॉब्लम है जी, मेरा बैट यहां से टूट गया जी, मेरा बैट यहां से टूट गया या यहां से क्रैक आ गया। टाइम के साथ देखिए, मैं आपको बताता हूं, जो ये बैट का, जब हम बैट को प्रेस करते हैं ना, या बैट की जो खेलने लायक लकड़ी है ना, वो सिर्फ ये 10 mm जितनी मोटी होती है। बाकी का ये जो एरिया होता है ये सारा सपोर्टिंग होता है इस प्रेस्ड लकड़ी के पीछे बैट को रिबाउंड देने के लिए। कहने का मतलब कि पूरे बैट में सिर्फ इतना पोर्शन लकड़ी का थ्रू आउट सरफेस का प्रेस होता है, बाकी जो एरिया होता है या बाकी जो वुड होती है वो सपोर्टिंग होती है उस वुड के लिए।
मैनी ए टाइम देखा गया है कि प्रेस्ड एरिया अपनी जगह छोड़ जाता है, सभी बैटों में नहीं, पर आपका कंसर्न होता है कि नया लिया था बैट ये यहाँ से टूट गया। हाँ, टूट सकता है। रीज़न कि कोई भी बॉल जब कम नॉक किए हुए बैट की जड़ पे लगती है या नीचे लगती है तो प्रेस्ड एरिया हार्ड होने की वजह से अनप्रेस्ड एरिया छोड़ देता है इम्पैक्ट की वजह से, क्योंकि बिल्कुल डाउन अंडर लगने से बैट डैमेज होता है। क्योंकि सबसे कम फ्लेक्सिबिलिटी जो बैट में रहती है वो इस एरिया में रहती है, इतना एरिया। तो इसका कारण मैंने आपको बता दिया कि जड़ में जब भी बॉल लगता है तो सम टाइम चांस हो जाते हैं कि प्रेस्ड एरिया की लकड़ी अपनी जगह छोड़ देती है। ये कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जो ठीक ना हो, ये नॉर्मल है। आप इसमें इस क्रैक के अंदर ग्लू डाल के इसको अच्छे से फिक्स करके इतना सा थ्रेड बाइंड कर लें, बैट वैसे ही चलेगा। इस प्रॉब्लम से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, पर इसमें मेकर की गलती भी नहीं है, इसमें आपकी भी गलती नहीं है। नेचुरल प्रोडक्ट है, लकड़ी टूट सकती है। ये हो गया तीसरा रीज़न। यही है मेन रीज़न जो बैट आपके टूटते हैं। एक इस वीडियो से हटके थोड़ा सा कंसर्न किसी व्यूअर ने भेजा था कि भाई मैं जब भी नया बैट लेता हूँ ना तो मैं बड़े डरते डरते नॉकिंग करता हूँ, क्योंकि डर रहता है कि कहीं टो पे ना बॉल लग जाए, एज पे ना बॉल लग जाए, मैं क्या करूं। बिल्कुल वाजिब कंसर्न, लाख लाख रुपए के बैट आप बैट लेते हो, महंगे बैट हैं, डिटेल्ड वीडियो नॉकिंग के हैं, बट उस भाई का कंसर्न इस वीडियो में मैं दूर कर दूं कि जब भी आप नया बैट लें, नए बैट को आपने थ्रेड बाइंडिंग कभी नहीं करानी है। थ्रेड बाइंडिंग कराओ जब ज़रूरत है। जब भी आप नया बैट लें तो सबसे ज़्यादा क्रूशल जो एरिया बैट का है वो इतना एरिया होता है। ये वाला जो एरिया है, ये इतना एरिया सबसे क्रूशल होता है। नए बैट की जड़ के ऊपर जब आधा बॉल यहाँ आधा बॉल नीचे लगे तो बैट डैमेज हो सकता है। तो उसका सीधा साधा हल ये है कि आप जब भी नया बैट लो, आप सबसे पहले इस एरिए की नॉकिंग करो, मैलेट से कर लो, ज़्यादा अच्छा है।
बॉल से नॉकिंग शुरू करने से पहले आप इतना हिस्सा जो है वो अच्छे से मैलेट से नॉक करते, बहुत जोर जोर से मार के लकड़ी ज़्यादा नहीं बिठा लेनी, तोड़ नहीं देना। तो इसको इतना एरिया जो है वो आप मैलेट से अच्छा कर लो, एजेस को नॉक कर लो। डर रहता है कि एज पे ना लग जाए, एज के ऊपर बॉल लग जाती है, समटाइम हल्का सा ना ऐसे का क्रैक आ जाता है। नया बैट होता है, बॉल कहीं नहीं लगी होती, एक बॉल कोई ऐसी सीधी जहाँ पे लगती है, हल्के हल्के क्रैक आ जाते हैं। ये क्रैक बैट टूटा हुआ हम नहीं मानेंगे, क्योंकि लकड़ी बैठी नहीं होती, नॉक नहीं हुई होती, हार्ड बॉल लगता है, एज ये सिर्फ बैठा है, हल्का फुल्का क्रैक आया है, ये टूटा नहीं है, ये वियर टीयर का हिस्सा ही मान के चलो। एज बैठ गया है, कोई बात नहीं, अवॉइड किया जा सकता था, पर अगर हो भी गया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपका बैट कंडम हो गया, टूट गया, यार मेरा तो दिल ही टूट गया, यार इसका एज बैठ गया, एज फिर मारना नहीं था, लग ही गया तो फिर डरने की कोई बात नहीं है। बैठे हुए एज को कुछ नहीं होगा आपके बैट को, सिर्फ होगा तो इस एरिया पे होगा कि कम नॉक्ड बैट में जब कोई भी आप यॉर्कर खेल लेते हो तो ये जो सरफेस है बहुत सेंसिटिव होता है। यहां पे अगर बॉल लगेगी तो दो उसके रिजल्ट होंगे, या तो एज की तरह ये बैठ जाएगा, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर बॉल लगने से सरफेस इस रुख क्रैक हो गया, अगर बॉल लगी और सरफेस यहां से इस रुख क्रैक हो गया, this is a cause of worry, क्योंकि मैंने बताया कि ये एरिया सबसे ज़्यादा सेंसिटिव होता है। सेंसिटिव इस लिहाज से होता है कि सारा बैट बहुत अच्छा प्रेस होता है, इतना को एरिया बाय डिफॉल्ट बाकी बैट के कंपैरेटिवली कम प्रेस रह जाता है, इसलिए इस एरिया का ध्यान ड्यूरिंग नॉकिंग बड़ा रखना पड़ता है, सो that कि इसको नॉकिंग होने तक कोई हार्ड बॉल का इंपैक्ट ना लगे। आप मैलेट से करो नॉक, आप ड्राइव्स खेलो, सारा दारोमदार नॉकिंग के ऊपर है, इसमें कोई भी मेकर का डिफेक्ट नहीं है। I am hopeful कि 3-4 तरह के बैट टूटने के कारण और उसकी रेमेडी मैंने आपके साथ शेयर की कि कैसे आप अपने बैट्स को बचा सकते हैं। इसके अलावा आपके दिमाग में कोई और क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, आप हमें भेज सकते हैं। You are most welcome. हमारी कोशिश रहेगी कि आपकी हर क्वेरी का आंसर वीडियो के माध्यम से करें। तो आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, फ्रेंड्स को आगे रिकमेंड कीजिए, क्लब्स के ग्रुप में डालिए, जहां तक भी आपको हो सकता है ट्राई कीजिए कि ये चैनल ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाया जा सके, क्योंकि सबको इन्फॉर्मेशन मिल सके cricket इक्विपमेंट के रिगार्डिंग। आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। Keep watching, keep sharing. Thank you.